रांची से एक बोलेरो और एक स्कॉर्पियो बांका होते हुए भागलपुर घुसने का प्रयास कर रही थी और पुलिस वालों को मालूम चल गया कि देखिए चार चकवा गाड़ी में दारू हो ना हो रखा हुआ है। बांका पुलिस बोलेरो का पीछा करती है और सबसे हैरत वाली बात यह थी कि बोलेरो के आगे एक लाल कलर का बोर्ड लिखा लगा हुआ था जिसमें लिखा हुआ था बिहार सरकार एमडीएम और उसके नीचे सहरसा। मतलब ये कि वो बिहार सरकार की गाड़ी थी, ऐसा प्रतीत कराने की कोशिश की जा रही थी, लेकिन पुलिस वाले जानते थे सोनौला होते हुए, गोराडीह होते हुए बांका से भागलपुर में घुसने का प्रयास हो रहा था और बांका पुलिस ने जैसे ही उस बोलेरो और स्कॉर्पियो को देखा तब उनको मालूम पड़ गया कि इसमें दारू की तस्करी हो रही है और बांका पुलिस बोलेरो और स्कॉर्पियो का पीछा करने लगी। दारू सिर्फ बोलेरो में था, स्कॉर्पियो वाले तो उनके रक्षा में तैनात थे। पुलिस वाले सब बात समझ गए थे और बांका से पुलिस वाले दोनों गाड़ियों को खदेड़ते हुए भागलपुर तक लाते हैं। विक्रमशिला सेतु तक वो लोग पहुंचने वाले थे और तब तक बांका पुलिस ने बरारी थाना को फोन किया और फोन करने के बाद एक ऐसा प्लान बनाया जिसके जिसके चलते बोलेरो और स्कॉर्पियो दोनों पकड़ा गया। उसमें सवार चार लोग पकड़े गए, तीन सौ इकहत्तर बोतल विदेशी शराब पकड़ी गई। और अब मामला ये चल रहा है कि स्कॉर्पियो पर आखिर जो लाल बोर्ड लगा हुआ था बिहार सरकार एमडीएम डीईओ सहरसा का, उसके पीछे का राज क्या है। बहरहाल आपको पूरी ये कहानी सुनाएंगे कि कैसे चेजिंग मास्टर बन गई है बिहार पुलिस और लगातार बिहार पुलिस उन लोगों को पकड़ रही है जो लोग मना करने के बावजूद दारू की तस्करी कर रहे हैं और जिन लोगों के अंदर से डर भय समाप्त हो गया है। लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए, मेरा नाम प्रशांत राय है। ये वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार की एक ऐसी टैक्सी की कंपनी है जो आपको आधे किराए में पूरा बिहार घुमाने का दावा करती है। आपको पटना एयरपोर्ट से बिहार के किसी भी गांव में जाना हो या बिहार के किसी भी गांव से पटना आना हो, आपको प्ले स्टोर पर जाना है, रोडवेज का ऐप डाउनलोड करना है और आधे किराए में आप पूरा बिहार घूम लेंगे। अब लौटते हैं बांका पुलिस पर, बरारी पुलिस पर, उस बोलेरो और उस स्कॉर्पियो पर जिसके तहत दारू की तस्करी हो रही थी और बिहार सरकार के बो, का बोर्ड लगाकर पुलिस वालों को भरमाने का प्रयास भी हो रहा था। देखिए, गोराडीह के वास्ते भागलपुर में दो गाड़ियां घुसती हैं और बागा, बांका पुलिस जो थी वो इस बात पर नजर जमाए हुए थी। वो गाड़ी का हावभाव, ड्राइवर का हावभाव देखकर समझ गए कि हो ना हो यहां पर कुछ गड़बड़ है। हाथ देकर बोलेरो और स्कॉर्पियो को रोकने का प्रयास किया गया, लेकिन अब जिस गाड़ी में दारू है वो तो कभी रोकेगा नहीं, वो भागने लगा। बांका पुलिस को समझने में तनिक भी देर नहीं लगी कि गाड़ी में शराब है और बांका पुलिस उनके पीठ पीछे अपनी गाड़ी दौड़ाने लगी।
वो लोग भाग रहे थे, भागते भागते जिस गाड़ी में दारू था, जिस बोलेरो में दारू था, उसने कई लोगों को ठोकर तक मार दिया, लेकिन वो रुकने के लिए तैयार नहीं था। बांका पुलिस भी मानने को तैयार नहीं थी और एक स्कॉर्पियो भी था जो उस बोलेरो को बचाने के लिए उनके पीछे पीछे दौड़ लगा रहा था, फुल स्पीड में था। और उसी स्कॉर्पियो पर एक लाल बोर्ड लगा था जिस पर लिखा था बिहार सरकार एमडीएम डीईओ और नीचे सहरसा। बांका पुलिस को समझ में आ गया कि ये सब कुछ एक ट्रैप है। बांका पुलिस पीछा करना नहीं छोड़ती है और इसी बीच बांका पुलिस संपर्क करती है भागलपुर के बरारी थाना में। बरारी थाना के थानाध्यक्ष को बताया जाता है कि मामला क्या है। थानाध्यक्ष साहब मामले को सीरियसली लेते हैं और विक्रमशिला सेतु के अप्रोच रोड पर पूरा बैरिकेडिंग की जाती है और फिर बोलेरो और स्कॉर्पियो जब वहां से गुजरता है तो उनके पास सरेंडर करने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचता है। सरेंडर जब वो लोग कर देते हैं तब गाड़ी से तीन सौ इकहत्तर बोतल अंग्रेजी शराब पाई जाती है। चार लोगों को गिरफ्तार किया जाता है और अब सहरसा पुलिस के माध्यम से उस लाल बोर्ड के गुत्थी को सुलझाने का कार्यक्रम चल रहा है और उन लोगों से पूछताछ हो रही है कि वो लोग कब से ये काम कर रहे हैं, कितना पैसा कमाते हैं, उनके साथ कौन-कौन शामिल है। और फिर जब उनको मालूम पड़ जाएगा पुलिस वालों को तो छापेमारी होगी और सबको पकड़ लिया जाएगा। दारूबंदी की स्पेशल बात यह है कि कहने को दारू बंद है, लेकिन तस्कर लोग पुलिस का बोर्ड, अधिकारी का बोर्ड, अफसर का बोर्ड लगाकर ये काम कर रहा है। कई बार पकड़ा जाता है, कई बार नहीं पकड़ाता है। पकड़ाता है तो खबर हम बताते हैं, नहीं पकड़ाता है तो जिसको जहां तक मिलना होता है उसको होम डिलीवरी पहुंचा दिया जाता है। बाकी ऐसी कोई अपडेट आएगा तो आपको मितला करेंगे। आप Janta Junction देख रहे थे, धन्यवाद।